नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल में। मैं हूं आपका दोस्त Mohit Ranta. आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए जो Computer Awareness की सीरीज़ हम लेकर चले हैं, प्रैक्टिस जो सेट हमारा है उसका हम टेस्ट टू करने वाले हैं। आज जो हमारा रहेगा उसमें हम टेस्ट टू कंडक्ट करेंगे, जिसमें हमारे टोटल जो क्वेश्चंस रहेंगे वो फिफ्टी रहेंगे, जिनको हम इसमें डिस्कस करेंगे। अब आप देखिए, ये आपने हमने अभी तक जितना भी डिस्कस किया है उस सभी का कंक्लूजन है ये। इसमें आपके ओवरऑल जो फिफ्टी क्वेश्चंस रहेंगे आपके पूरे कंप्यूटर के सिलेबस से रिलेटेड रहेंगे। तो आप इस वीडियो में अंत तक बने रहें, इसे ध्यान से देखते रहें। अगर आपने हमारी पिछली वीडियोज़ नहीं देखी हैं तो उन्हें जाकर भी ज़रूर देखें, ये आपके एग्जाम के लिए हेल्पफुल हो सकती है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का सेशन। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ में दिए हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो नोटिफिकेशन है वो आपको समय पर मिलती रहे। ठीक है जी, तो सबसे पहला क्वेश्चन लेते हैं आज के हमारे सेशन का। फर्स्ट जो क्वेश्चन है वो है first super computer developed in India is. तो इंडिया में जो सुपर कंप्यूटर पहला बना था उसका नाम क्या था? ठीक है, वो आपके सामने ऑप्शन यहाँ पर है परम, आर्यभट्टा, बुद्धा, क्रेवन या नन ऑफ these. ठीक है, तो आपके लिए जो तीन सेकंड है वो समय शुरू होता है अब। I hope आपने अपना जो आंसर है वो लॉक कर दिया है, कौन सा है। तो इसका जो सही जवाब है वो यहाँ पर है परम। ठीक है, परम इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, which of the following is an example of computer software. जो नीचे दिए गए हैं इनमें से कौन सा कंप्यूटर सॉफ्टवेयर का एक एग्जाम्पल है? ठीक है, इसका जो सही जवाब है वो आपके सामने यहाँ पर है डिवाइस ड्राइवर। तो थर्ड जो है ये इसका राइट आंसर है। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, programmers use a variety of dash to communicate instruction to the computer. तो इसमें क्या चीज़ इस्तेमाल करते हैं? तो इसका जो सही जवाब है, I hope आपने अपने मन में देख लिया होगा ऑप्शन से, तो इसका जो राइट आंसर है वो आपके सामने यहाँ पर है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर आता है which of the following display the content of the active cell. Active cell का जो कंटेंट है वो डिस्प्ले होता है किन में? जो नीचे दिए गए ऑप्शन है इनमें से किस में? तो आपका जो आंसर है शायद आपने टिक कर लिया होगा। मैं बार बार ये चीज़ रिपीट नहीं करूंगा, एक हल्के से पॉज के बाद मैं आपको आंसर बता दूंगा। ठीक है, अगला इसका जो आंसर है वो यहाँ पर है फार्मूला बार, सेकंड इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, a software use to convert source program instruction to object instruction is known as. तो ऑप्शन जो है वो आपके सामने कुछ इस तरह से है और इसका जो सही जवाब है वो यहाँ पर है लैंग्वेज प्रोसेसर। ठीक है, फोर्थ जो है ये इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, in computers In computers IC IC जो होती है chip is used which is made up of, तो किस चीज़ की बनी होती है? ये काफ़ी आसान सा सवाल है और इसका जो सही जवाब है वो है सिलिका, सिलिकॉन की ये बनी होती है। फोर्थ जो है ये इसका राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है example of mainframe computer. Mainframe computer जो है उसका एग्जाम्पल कौन सा है? I B M three seventy है, I B M S oblique three ninety है, या फिर यूनिवैक इलेवन टेन है, या ऑल ऑफ these है। तो इसका जो सही जवाब है ये ऑल ऑफ these है। ये जो सारे यहाँ पर एग्जाम्पल दिए गए हैं ये मेन फ्रेम कंप्यूटर के हैं। अगला क्वेश्चन लेते हैं, which of the following is a part of central processing unit. CPU का पार्ट इनमें से कौन सा है? माउस है, प्रिंटर है, कीबोर्ड है या एएलयू है? तो प्रिंटर जो है ये आपका आउटपुट डिवाइस है और माउस और कीबोर्ड जो है ये इनपुट डिवाइस है। तो राइट आंसर जो आता है यहाँ पर वो है ए एल यू, फोर्थ इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, which of the following statement is wrong. तो नीचे जो स्टेटमेंट दी गई है इनमें से रॉन्ग कौन सी स्टेटमेंट है? वो यहाँ पर है second, Linux is a owned Linux is owned and sold by Microsoft, ठीक है। ये जो स्टेटमेंट है ये टोटली रॉन्ग है, तो इसका जो सही जवाब है वो यहाँ पर सेकंड है, ठीक है। नेक्स्ट इसके बाद बात करते हैं pointing device include the following except. जो पॉइंटिंग डिवाइस है इनमें से कौन सी नहीं है, मतलब ये जो नीचे दिए गए हैं ये सारी पॉइंटिंग डिवाइस है, इनमें से कौन सी पॉइंटिंग डिवाइस नहीं है? तो इसका जो सही जवाब है वो आपके सामने यहाँ पर है कीबोर्ड, फोर्थ जो है ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, the term operating system means. जो ऑपरेटिंग सिस्टम टर्म है इसका मतलब क्या होता है? इसका एग्जैक्ट मीनिंग होता है a set of programs which control computer working. तो कंप्यूटर वर्किंग को जो कंट्रोल करता है उसे कहा जाता है ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, the physical arrangement of elements on a page is referred to as a document. तो आपके जो ऑप्शंस है वो नीचे दिए गए हैं और इसका जो सही जवाब है वो यहाँ पर है format. Second is the right answer. Next question ले लेते हैं, most websites have an main page, ठीक है। मोस्ट जो वेबसाइट्स होती है उनका मेन पेज होता है। The dash which act as a doorway to the rest of the website pages. तो इसका जो सही जवाब यहाँ पर है वो उसे क्या कहा जाता है? तो जो मेन वेबसाइट का मेन पेज होता है उसे होम पेज कहा जाता है। सेकंड इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, input output and processing device grouped together represent. तो इनपुट आउटपुट और प्रोसेस डिवाइस को अगर इकट्ठा किया जाता है तो ये क्या बनती है? ये बनता है कंप्यूटर सिस्टम, ठीक है। फोर्थ जो है ये इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर है, what type of a computer could be found in a digital watch. Digital watch में कौन सा कंप्यूटर होता है? तो ये होता है एम्बेडेड कंप्यूटर। थर्ड जो है ये इसका सही जवाब है।
नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, which of the following is not true about computer files. Computer files के बारे में नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा कथन ट्रू नहीं है, कौन सा कथन गलत है? तो वो है a file extend, a file extension is established by the user to indicate the file's content. तो इसका जो सही जवाब है वो यहाँ पर थर्ड वन है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, all of the following are example of real security and privacy risk except. तो नीचे दिए गए जो है इनमें से कौन सा आंसर सही है? तो इसका सही जवाब यहाँ पर है सेकंड, जो कि है spam. Spam is the right answer for this. Next question is what type of technology allows you to use your finger, eye और voice print to secure your information resources. Option जो है ये हैप्टिक्स है, बायोमेट्रिक्स है, कीव्स है, रीड है, ऑल ऑफ the above है। तो इसका जो सही जवाब है वो यहाँ पर है बायोमेट्रिक, थर्ड जो है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने जो है वो कुछ इस तरह से आता है, मेन मेमोरी is, जो मेन मेमोरी होती है ये क्या होती है? रैम होती है, रोम होती है, या आपकी सीरियल एक्सेस मेमोरी होती है, या स्टोरेज मेमोरी होती है। तो जैसे कि हमने बात की, जो मेन मेमोरी होती है वो रैम होती है, ठीक है, रैंडम एक्सेस मेमोरी, ये आपकी मेन मेमोरी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, the smallest and the fastest computer imitating brain working is. तो यहाँ पर कौन सा इसका सही जवाब है? ये है क्वांटम कंप्यूटर। सेकंड जो है ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अ कॉम्पैक्ट डिस्क जो कि सीडी होती है is which type of a data storage, ये किस तरह की डेटा स्टोरेज होती है? तो ये होती है optical data storage, optical data storage, second इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not a language for computer programming. Computer programming के लिए इनमें से कौन सी एक लैंग्वेज नहीं है? तो विंडो जो होती है ये एक लैंग्वेज नहीं है, ये इसका राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, first computer mouse was developed by, ये क्वेश्चन भी हम ले चुके हैं। तो पहला जो कंप्यूटर माउस है वो किसने डेवलप किया था? ये किया था डगलस एंगलबर्ट ने, ठीक है, एंगलबर्ट फर्स्ट जो है ये इसका राइट आंसर है, ठीक है। C language was developed by, C language किसके द्वारा डेवलप की गई थी? इसका जो सही जवाब है वो आपके सामने यहाँ पर है डेनिस रिची, फोर्थ इसका राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, which of the following is not one of the four major data processing functions of a computer. तो इनमें से कौन सा नहीं है मेजर फंक्शन, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर यहाँ पर आता है वो आपके सामने है एनालाइज the data और इंफॉर्मेशन, थर्ड जो है ये इसका सही जवाब है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, when you connect to this service your computer is communicating with a server at your internet service provider ISP, what does this refers, मतलब what does refers this. तो ये क्या रेफर करता है? ये रेफर करता है आपका internet. Second is the right answer. ठीक है, अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, a collection of related field is called, a collection of related field is called. तो रिलेटेड फील्ड का जो कलेक्शन है वो कहलाता है रिकॉर्ड। ठीक है, रिकॉर्ड, ये इसका राइट आंसर है, फोर्थ वन। नेक्स्ट आता है hard disk derived and hard disk drives and CD drives are example of, ये किस चीज़ का एग्जाम्पल है? स्टोरेज का, बैकअप का, स्टोरिंग क्या, ऑल ऑफ these का। तो इसका जो सही जवाब है ये बैकअप, स्टोरेज और स्टोरिंग, ऑल ऑफ these का एग्जाम्पल है। तो फोर्थ जो है ये इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, you would use dash software to create spreadsheet type document and edit photos. तो इसके लिए कौन सा सॉफ्टवेयर आप इस्तेमाल करेंगे? तो इसका जो सही जवाब आपके सामने है वो यहाँ पर है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। ठीक है, फर्स्ट इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, which of the following are computers that supports hundred और थाउजेंड्स ऑफ यूजर्स साइमल्टेनियसली। तो इसे कहा जाता है मेन फ्रेम कंप्यूटर्स। ठीक है, main frames is the right answer for this. Next question लेते हैं, which device is microprocessor based computing device. तो कौन सी डिवाइस है जो कि micro processor based computing device है? तो इसका जो सही जवाब है वो यहाँ पर आता है पर्सनल कंप्यूटर्स। तो ये आपका फर्स्ट जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट इसके बाद बात करते हैं, an email account includes a storage area often called. तो इसे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है मेल बॉक्स। ठीक है, थर्ड इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट यहाँ पर आता है, the data becomes dash when it is presented in a format that people can understand and use it. तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो यहाँ पर है information. Third is the right answer. Next इसके बाद बात करते हैं, a set of computer programs, a set of computer program that helps a computer monitor itself and functions more efficiently is an. तो इसका जो सही जवाब है वो यहाँ पर है सिस्टम सॉफ्टवेयर। सेकंड इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, और dash converts all the statements in the program in a single batch and the resulting collection of instruction is placed in a file. तो 35 का जो राइट आंसर है वो यहाँ पर है compiler. Second is the right answer for this. अगला क्वेश्चन लेते हैं, 1000 बाइट्स। ठीक है, 1000 बाइट जो है ये कितने होते हैं, अप्रॉक्सीमेटली कितने होते हैं? तो इसका जो सही जवाब है वो आपके सामने यहाँ पर है किलोबाइट, ठीक है, किलोबाइट इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन आता है which one of the following is not a broadband communication medium. तो इनमें से ब्रॉडबैंड कौन सा नहीं है? तो ये नहीं है microwave. First is the right answer. इसके बाद आता है which of the following performs modulation and demodulation. Modulation और डीमॉड्यूलेशन कौन परफॉर्म करता है? इसका जो सही जवाब है वो यहाँ पर है modem. Modem is the right answer. Next question is the earliest calculating device. Earliest calculating device जो है ये कौन सी है? तो इसका जो सही जवाब है वो आपके सामने है एबकस। एबकस जो है ये अर्लीस्ट कैलकुलेटिंग डिवाइस है और ये चाइनीज़ द्वारा बिल्ट की गई थी या डेवलप की गई थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, द फंक्शन ऑफ एस्केप जो ई एस सी है की इज़, तो ये क्या है, इसका काम क्या है? ये है to end the action, action को एंड करना इसका कार्य है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, which of the following is not an advantage of magnetic disk storage. तो इसका जो सही जवाब है वो यहाँ पर है fourth, all of the above. इसमें ऑल ऑफ the above में जो ऑप्शन है वो है the access time of a magnetic disk is much less than the magnetic tape, disk storage is longer lasting than magnetic tape, disk storage is less expensive than tape storage, ठीक है। तो ये इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन है the memory size in mainframe computers and advanced technology micro computers are expressed as, कैसे एक्सप्रेस की जाती है? तो इसका जो सही जवाब है वो यहाँ पर है मेगाबाइट्स, एम बी जो है इसका सही जवाब है। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं कंप्यूटर वायरसेस। जो कंप्यूटर वायरस है वो क्या है? ये एक कंप्यूटर प्रोग्राम है, थर्ड इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन यहाँ पर है each model of computer has a unique, तो क्या यूनिक है वो यहाँ पर है मशीन लैंग्वेज, ठीक है, कम यूनिक मशीन लैंग्वेज होती है। अब अब a website is a collection of, एक वेबसाइट जो है वो कलेक्शन ऑफ क्या होता है, वो कलेक्शन ऑफ वेब पेजेस होता है। फोर्थ इसका सही जवाब है। नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर है to move the cursor to the end of the document press. अगर आपको कर्सर को एंड में ले जाना है तो आप क्या प्रेस करेंगे, कंट्रोल प्लस एंड प्रेस करेंगे। सेकंड इसका राइट आंसर है। The shortcut key to print document is, document को प्रिंट करने के लिए जो शॉर्टकट की इस्तेमाल करते हैं वो कौन सी होती है, वो यहाँ पर होती है control P. Third is the right answer. Next question यहाँ पर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है viruses, trojan horses and worms are, ये क्या है, ये able to harm computer system है, ठीक है, ये कंप्यूटर सिस्टम को क्या कर सकते हैं, हार्म कर सकते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है which of the following is use to browse internet. तो इनमें से कौन सा यूज़ किया जाता है इंटरनेट को ब्राउज़ करने के लिए? तो इसका जो सही जवाब है वो आपके सामने यहाँ पर है Firefox. Fourth is the right answer. ठीक है, लास्ट क्वेश्चन लेते हैं आज का हमारा। तो आज का जो लास्ट क्वेश्चन है वो है internet banking is done over. तो इंटरनेट बैंकिंग जो है ये कैसे इस्तेमाल की जाती है? डन ओवर, ये इंटरनेट के थ्रू क्या किया जाता है, इसका इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, सो गाइज ये हमारे आज के पचास क्वेश्चंस थे जिनको हमने यहाँ पर डिस्कस किया। ये हमारा सेट टू था। अगर आपने फर्स्ट सेट नहीं देखा है तो आप जाकर कृपया करके उसे ज़रूर देखें। अगर आपने हमारी प्रीवियस वीडियोज़ नहीं देखी है तो उन्हें जाकर भी आप देख सकते हैं, वो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। लेकिन जो ये पाँच मैं टेस्ट अभी आपके लिए दे रहा हूँ इनको आप ज़रूर देखें, इससे बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं जो आपके एग्ज़ाम के लिए हेल्पफुल हो सकते हैं। तो यहाँ पर हमारी जो आज की वीडियो है ये ख़त्म होती है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ में दिए हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जो नोटिफिकेशन है वो आपको समय पर मिलती रहे। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा लेक्चर ख़त्म होता है। Thank you and God bless you all.